दोस्तों, साल 2022 अब खत्म हो चुका है। ऐसे में हर कोई नए साल 2023 का अलग अलग तरह से welcome कर रहा है। सिर्फ हम और आप ही नए साल के इंतजार में नहीं थे, बल्कि बॉलीवुड इंडस्ट्री को भी न्यू ईयर का बेसब्री से इंतजार था, क्योंकि 2022 तो बॉलीवुड के लिए किसी पनौती से कम साबित नहीं हुआ। लेकिन बी टाउन को पूरी उम्मीद है कि न्यू ईयर फिल्मों के लिए भी अच्छा साल साबित होने वाला है। नए साल में कई धमाकेदार फिल्में बड़े पर्दे से लेकर ओटीटी पर रिलीज होने के लिए तैयार हैं। ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं उन फिल्मों के बारे में जो 2023 के पहले महीने जनवरी में रिलीज होने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को हमारे चैनल chota muh badi baat की तरफ से नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, जनवरी में रिलीज होने वाली पहली फिल्म है kuttey. हिंदी सिनेमा के दमदार एक्टर अर्जुन कपूर और एक्ट्रेस तब्बू की most awaited film Kuttey release के लिए पूरी तरह से तैयार है। हाल ही में फिल्म kuttey का शानदार ट्रेलर रिलीज किया गया, जिसने फैंस की एक्साइटमेंट को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है। बता दें कि अर्जुन कपूर की फिल्म kuttey 13 जनवरी 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। बॉलीवुड एक्टर अर्जुन कपूर की अपकमिंग फिल्म kuttey से सभी एक्टर्स के दमदार लुक को भी रिवील कर दिया गया है। दरअसल इन लुक्स को मोशन पोस्टर के रूप में रिलीज किया गया है और साथ ही इसमें किरदारों के जबरदस्त डायलॉग्स भी सुनाई दे रहे हैं। इस पोस्टर को साझा करते हुए मेकर्स ने कैप्शन में लिखा, एक हड्डी और सात कुत्ते, चलो भसड़ शुरू करें। फिल्म kuttey में अर्जुन कपूर को देखने से पता लगता है कि वो एक पुलिस ऑफिसर के किरदार में हैं। उनके अलावा फिल्म में दिग्गज अभिनेता नसीरुद्दीन शाह, कोनकोना सेन शर्मा, कुमुद मिश्रा, राधिका मदान, शार्दुल भारद्वाज और तब्बू अहम किरदारों में नजर आएंगी। मोशन पोस्टर में हर कैरेक्टर को एक अलग और दमदार अंदाज में देखा जा सकता है। kuttey के मोशन पोस्टर की वीडियो क्लिप में अर्जुन कपूर को कहते हुए सुना जा सकता है, गोली सर पर मार दे, मैटर खत्म। वहीं तब्बू का फेमस डायलॉग है, तो क्या शेर भूखा होगा तो जहर खा लेगा। वहीं कोनकोना सेन शर्मा ये कहते हुए सुनाई देती हैं, बकरी हम, कुत्ता तू और शेर तेरा मालिक। नसीरुद्दीन शाह का दमदार डायलॉग है, मुंह मांगे दाम दूंगा उसे उड़ाने की। इस फिल्म के मोशन पोस्टर को देखने से पता चल रहा है कि ये एक जबरदस्त एक्शन और क्राइम थ्रिलर फिल्म होने वाली है। फिल्म kuttey का निर्माण भूषण कुमार, लव रंजन, विशाल भारद्वाज, अंकुर गर्ग और रेखा भारद्वाज ने मिलकर किया है। वहीं इस फिल्म से दिग्गज फिल्म मेकर और संगीतकार विशाल भारद्वाज के बेटे आसमान भारद्वाज हिंदी सिनेमा में बतौर डायरेक्टर कदम रखने वाले हैं। फिल्म kuttey 13 जनवरी 2023 को सिनेमा घरों में दस्तक देगी। दोस्तों, जनवरी में दस्तक देने वाली इस दूसरी फिल्म का नाम है lakadbaggha. एक्टर अंशुमन झा और एक्ट्रेस रिद्धि डोगरा की पॉपुलर फिल्म lakadbaggha भी इस साल की शुरुआत में सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली है। 13 जनवरी को फिल्म kuttey और lakadbaggha के बीच बॉक्स ऑफिस पर क्लैश देखने को मिलेगा। बताया जा रहा है कि फिल्म भेड़िया की तरह lakadbaggha एक अलग थीम पर बेस्ड है।
एनिमल लव पर बेस्ड इंडिया की पहली एक्शन फिल्म lakadbaggha का 21 दिसंबर को कोलकाता अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल के प्रीमियर के साथ वेलकम किया गया। मेकर्स ने अनाउंसमेंट की है कि फिल्म 13 जनवरी 2023 को दुनिया भर के सिनेमा घरों में रिलीज हो जाएगी। ये फिल्म अर्जुन कपूर की फिल्म kuttey के साथ कॉम्पिटिट करेगी। ये फिल्म कोलकाता में हुए रियल इंसिडेंट से प्रेरित है। इसमें अवैध पशु व्यापार उद्योग के बारे में दिखाया जाएगा। फिल्म में अंशुमन झा, रिद्धि डोगरा, मिलिंद सोमन और परेश पाहुजा अहम भूमिकाओं में हैं। एक्टर्स फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। इस बारे में अंशुमन ने मीडिया से बात करते हुए कहा, lakadbaggha कुत्तों और बड़े पैमाने पर जानवरों के लिए मेरा प्रेम पत्र है और मैं 13 जनवरी को दुनिया को अर्जुन के किरदार से मिलाने के लिए और इंतजार नहीं कर पा रहा हूँ। ये एक सार्वभौमिक फिल्म है जिसमें कोलकाता में बसी एक भारतीय आत्मा और इसका एक्शन ऐसा है जो आपने पहले नहीं देखा है। वहीं एक्ट्रेस रिद्धि डोगरा का इस फिल्म को लेकर कहना है, lakadbaggha वास्तव में एक विशेष फिल्म है। इसमें एक्शन थ्रिल है, इसमें इमोशंस भी है। मेरा किरदार नायक और प्रतिपक्षी की दुनिया के बीच का ग्रे हिस्सा है। ये स्पष्ट रूप से मेरे पर्दे पर शुरुआत के लिए विशेष है और मैं जनवरी 2023 में दुनिया में इसे देखने का इंतजार नहीं कर सकती। फिल्म के डायरेक्टर विक्टर मुखर्जी ने फिल्म को लेकर कहा, फिल्म कुछ वास्तविक घटनाओं से प्रेरित एक सामाजिक मुद्दे पर बेस्ड है जिसमें भरपूर एक्शन है जो दर्शकों को हैरान कर देगा। अंशुमन को लेकर डायरेक्टर का कहना है कि वो बड़े पर्दे पर निभाए अपने किरदारों के साथ हमेशा एक्सपेरिमेंट करते रहे हैं, लेकिन इस बार उन्होंने कुछ हटकर अलग किया है। इस फिल्म में उनका कमाल का ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। ये फिल्म एक इंसान के बारे में है जो सच्चाई को उजागर करने और भारतीय आवारा कुत्तों की नस्लों की रक्षा करने के लिए अपनी क्षमता को दिखाता है। इस एक्शन थ्रिलर फिल्म का अंतर्राष्ट्रीय प्रीमियर 28 दिसंबर 2022 को HBO South Asian International Film Festival New York में किया गया था। इसे फ्रेंच डीओपी जीन मार्क द्वारा शूट किया गया है। दोस्तों, जनवरी में रिलीज होने के लिए शेड्यूल्ड हमारी इस तीसरी फिल्म का नाम है mission majnu. बॉलीवुड के सुपरस्टार सिद्धार्थ मल्होत्रा की बहुचर्चित फिल्म mission majnu 20 जनवरी 2023 को रिलीज होनी है। हालांकि सिद्धार्थ की ये फिल्म मशहूर ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज होगी। इस फिल्म में सिद्धार्थ के अलावा साउथ सिनेमा की सुपरस्टार रश्मिका मंदाना भी लीड रोल में मौजूद हैं। सिद्धार्थ मल्होत्रा पिछले काफी समय से अपनी फिल्म mission majnu की शूटिंग में बिजी चल रहे थे। अब फिल्म तैयार हो चुकी है और जल्द ही रिलीज होने वाली है। फिल्म के मेकर्स ने इसे सिनेमा घरों में रिलीज ना करते हुए ओटीटी प्लेटफॉर्म पर स्ट्रीम करने का फैसला लिया है। सिद्धार्थ मल्होत्रा की पिछली फिल्म शेरशाह, जो कैप्टन विक्रम बत्रा की बायोपिक थी, कोविड के चलते ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ही रिलीज हुई थी।
फिल्म को काफी सराहना भी मिली थी, जिसने सिद्धार्थ को एक अच्छा एक्टर भी साबित किया था। हालांकि उनकी आखिरी film thank God box office पर फ्लॉप साबित हुई। अब उनकी अगली film mission Majnu OTT platform पर रिलीज होने वाली है। हाल ही में mission majnu की रिलीज की जानकारी सामने आई है, जिसके अनुसार फिल्म ओटीटी प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर 20 जनवरी को रिलीज हो जाएगी। फिल्म mission majnu की कहानी की बात करें तो ये एक स्पाई थ्रिलर फिल्म है और मूवी में सिद्धार्थ एक एजेंट के किरदार में नजर आने वाले हैं। फिल्म का डायरेक्शन शांतनु बागची ने किया है। वहीं प्रोडक्शन की कमान रोनी स्क्रूवाला, अमर बुटाला और गरिमा मेहता ने संभाली है। mission majnu को लेकर पहले जानकारी सामने आई थी कि इस फिल्म को 13 मई को सिनेमाघरों में रिलीज किया जाएगा। फिर डेट को आगे बढ़ाकर 12 जून कर दिया गया। वहीं अब mission majnu के मेकर्स ने फिल्म के ओटीटी पर रिलीज होने की अनाउंसमेंट करने के साथ-साथ ये भी क्लियर कर दिया है कि ये फिल्म अब 19 जनवरी को रिलीज की जाएगी। दोस्तों, नए साल के पहले महीने में धमाका करने वाली अगली फिल्म का नाम है pathan. हिंदी सिनेमा के मेगा सुपरस्टार शाहरुख खान की मोस्ट अवेटेड फिल्म pathan नए साल की सबसे बड़ी रिलीज मानी जा रही है। रिपब्लिक डे के मौके पर 25 जनवरी को सिनेमाघरों में pathan रिलीज की जाएगी। शाहरुख खान के अलावा इस फिल्म में बॉलीवुड के एक्टर जॉन अब्राहम और actress Deepika Padukone lead role में नजर आने वाले हैं। लंबे समय तक शाहरुख खान ने अपनी किसी भी फिल्म को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं की थी। pathan के जरिए एसआरके 4 साल बाद फिल्मों में वापसी कर रहे हैं और फैंस भी इस फिल्म के लिए बेहद एक्साइटेड थे। आखिरकार फैंस का इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। शाहरुख खान की फिल्म pathan कुछ ही दिनों में रिलीज होने के लिए तैयार है। इस फिल्म को लेकर जबरदस्त हाइप क्रिएट हो चुकी है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार pathan फिल्म 25 जनवरी 2023 को रिलीज हो जाएगी। pathan फिल्म 2023 में रिलीज होने वाली सिद्धार्थ आनंद की बॉलीवुड एक्शन ड्रामा फिल्म है। आदित्य चोपड़ा की सुपरविजन वाले ब्रांड यशराज फिल्म्स के तहत फिल्म का निर्माण किया गया है। इसके अलावा दानिश आलम और सिद्धार्थ आनंद ने pathan फिल्म की कहानी पर मिलकर काम किया है। शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण इस फिल्म में मुख्य भूमिकाओं में दिखाई देंगे। जॉन अब्राहम भी अहम रोल में है। वहीं सलमान खान फिल्म में कैमियो करते हुए नजर आने वाले हैं। pathan बॉलीवुड के बादशाह की एक्शन से भरपूर एंटरटेन थ्रिलर प्रोडक्शन फिल्म है और ये एक दिलचस्प फिल्म के साथ एसआरके वापसी कर रहे हैं। शाहरुख खान की सबसे हालिया फिल्म 2018 में रिलीज हुई थी, जिसका टाइटल था जीरो। शाहरुख खान के साथ इस फिल्म में अनुष्का शर्मा नजर आई थी। तब से शाहरुख खान के सभी फैंस को शाहरुख खान की अगली फिल्म की रिलीजिंग के लिए काफी ज्यादा इंतजार था। दोस्तों, बताते चलें कि pathan फिल्म में एक डायस्टोपियन सेटिंग और एक क्राइम थ्रिलर होगा। फिल्म में एक बड़े ड्रग किंगपिन के रूप में जॉन अब्राहम बुरे आदमी का किरदार निभाएंगे। एक क्रूर अलग जिसने अपनी मां को ही मार डाला होगा, वो इस जीवन में क्या करेगा, कुछ ऐसा किरदार होने वाला है फिल्म में जॉन अब्राहम का। वहीं शाहरुख खान रॉ एजेंट की भूमिका में दिखाई देंगे, जबकि दीपिका पादुकोण फिल्म में एक पुलिस ऑफिसर के रोल में नजर आने वाली हैं। इस फिल्म को हिंदी, तेलुगु और तमिल भाषा में रिलीज किया जाना है। लंबे समय के बाद हम आखिरकार किंग खान को बड़े पर्दे पर देखने वाले हैं। यशराज स्टूडियोज के सपोर्ट से वो एक धमाकेदार कमबैक करने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं।
दोस्तों, जनवरी में तहलका मचाने वाली हमारी अगली फ़िल्म का नाम है gandhi godse ek yudh। हिंदी सिनेमा के मशहूर डायरेक्टर राजकुमार संतोषी फ़िल्म gandhi godse ek yudh के ज़रिए वापसी कर रहे हैं। इस फ़िल्म को 26 जनवरी 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज़ किया जाएगा। इसका मुकाबला एसआरके स्टारर फ़िल्म pathan से होने वाला है। भारतीय सिनेमा इंडस्ट्री के मशहूर फ़िल्म मेकर राजकुमार संतोषी नौ साल के ब्रेक के बाद अपनी आने वाली फ़िल्म gandhi godse ek yudh के साथ डायरेक्शन की दुनिया में वापसी करने जा रहे हैं। भारतीय सिनेमा के लीक से हटकर फ़िल्मों में अपने योगदान के लिए लोकप्रिय डायरेक्टर महात्मा गांधी और नाथूराम गोडसे की विचारधाराओं पर बेस्ड एक और अभूतपूर्व फ़िल्म सबके सामने पेश करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। डायरेक्टर ने बीते दिन अपनी अपकमिंग फ़िल्म का मोशन पोस्टर भी रिलीज़ कर दिया है। अंदाज अपना अपना से लेकर फटा पोस्टर निकला हीरो तक राजकुमार संतोषी ने बड़े पर्दे पर अपनी कला का बेहतरीन प्रदर्शन किया है। उन्हें हमेशा से ही बेहतरीन कंटेंट पेश करने की कला में महारथी माना जाता है। ऐसे में डायरेक्टर ने बीते दिन अपनी अपकमिंग फ़िल्म का मोशन पोस्टर पूरी दुनिया के सामने पेश किया है। रिलीज़ किए गए इस वीडियो में महात्मा गांधी और नाथूराम गोडसे के बीच विचारधाराओं के युद्ध को दिखाया गया है, जिससे फ़िल्म देखने के लिए फैंस के बीच एक्साइटमेंट का लेवल बढ़ रहा है। महात्मा गांधी की भूमिका बहुत ही टैलेंटेड एक्टर दीपक अंतानी ने निभाई है, जबकि चिन्मय मंडलेकर फ़िल्म में नाथूराम गोडसे के किरदार में नज़र आ रहे हैं। वीडियो में भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू सहित इतिहास के बहुत सारे प्रमुख पात्रों की झलक भी नज़र आने वाली है। gandhi godse एक युद्ध की कहानी असगर वजाहत और राजकुमार संतोषी ने मिलकर लिखी है। संतोषी प्रोडक्शंस के बैनर तले बनी ये फ़िल्म पीवीआर पिक्चर्स द्वारा रिलीज़ की जा रही है। इस फ़िल्म में ऑस्कर और ग्रैमी विनर संगीतकार ए आर रहमान ने ज़बरदस्त म्यूज़िक दिया है। रिलीज़ डेट की बात करें तो gandhi godse ek yudh 26 जनवरी 2023 को रिपब्लिक डे के मौके पर सिनेमा घरों में दस्तक देने वाली है। दोस्तों, आप जनवरी में रिलीज़ होने वाली इन सभी फ़िल्मों में से कौन सी फ़िल्म के लिए सबसे ज़्यादा उतावले हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे इस वीडियो को लेकर आपकी जो राय है या फिर आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो वो भी आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ, जिससे हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।